हालो गाईज, आज का लेटर शादी के अबाउट है, आपने एक होटल को रिजर्फ करना है और वहां की इंफरमिशन चाहिए कि इतने बंदे हैं और उनके लिए इतनी जगा है और उसके लिए इंफरमिशन चाहिए आपको कि इसकी कितनी कीमत होगी, ठीक है, तो जदी से इन मतलब के इन देम देजंबर, ओके, इरे इरे यानिके योर हॉकजएद वैडिंग शादी को कहते हैं, देसंबर में आपकी शादी हो रही है, तो उस रिलेटेड इंफरमिशन है, जो हमें चाहिए, जी हाबन हुंडर्ड पर्जोनन हुंडर्ड परसन है, जो सुम एसन ख करना, वहाँ पर बुक करना, क्यूंकि दिसंबर में आपकी शादी हो रही है, आपने सो बंदो को खाने पर दावत दी है, और आप चाहते हैं होटल में एक अमरा, तो उससे रेलमेंट मिट्रियल नीचे दिया गया है, क्या हमने लैटर के अंदर क्या लिखना है, इससे हट Information and Price, Information मतलब के कितनी कीमत होगी, बाल दीगे आंतवार्थ, यानि के जल्दी, जल्दी आंसर करो, जेर गेरते दामन उंड हैरन, जेर यानि के बहुँ ज़्यादा गेरते Honorable, Honorable Ladies and Gentleman, इश बीन शाइस्ता, मैं शाइस्ता हूँ, इश आबे इंस्यूर्दें, आक्तें दिसं इश आबे दिसंबर माइने होगजन, माइने होगजन, यानि के मेरी शादी का बेर दिसंबर में गे प्लान्ट प्लैंड की गई है, इश ब्रौखे इरे हिल्फे, योर हैल्प, आई नीड, आई नीड, ब्रौखे का मतलब है, नीड, यान पर बनोईते के भी आ सकता है, या फिर आप मील भी लिख सकते हैं, इश जुखे, यहाँ पर नाउन यूज हुए है, इस जुखे, इस जुखे, इस जुखे, आई नीड, यूज तीगन ड्रौउं, रौउम चाहिए, वो भी सूटेब, ठीक है, यानि के मुनासिब जगां आपको चाहिए, किसके लिए, 400 Persons, फार हंड्र परसंस के लिए आपको रूम चाहिए, ठीक है, कहां चाहिए, in a hotel, hotel में आपको चाहिए, यहाँ पे दातिव यूज हुआ है, आईनम, जो है, hotel से पहले आईनम उसले लगाया क्योंकर यहाँ पे, them hotel है, ठीक है, इश बिनोईतीगे, बिनोईतीगे, बुक् प्राइस के बाउट इंफरमिशन चाहिए फॉन फ्रॉम वेगलिशन यानि के पॉसिबल है रूम न हॉल या रूम्स ठीक है आप पूछ रहे हैं कि क्या पॉसिबल है आपको तो मदद की जरूरत है कि इतने पैसों में यह पॉसिबल है आपको यह जवाब चाहिए इस वरते आउफ एरे बाल दीगे आंतवार्ड बाल दीगे काते हैं सून यानि के जल्दी मुझे जल्दी आपका जवाब का इंतजार है सिर्फ आज का लैटर बहुत चोटा था इसलिए यह बहुत असान भी था क्यूंके और मुझे उमीद है कि आपको इसकी अच्छे समझागी होगी रोस की तरह आज भी आप लोगों के लिए एक टिप है कि वर्ब से पहले जब हम दस लगाते हैं ना तो वो नाउन बन जाएगा हमेशा ऐसे ही होगा ठीक है जैसे के दस इसन जब आप दस इसन करते हैं तो वो खाना बन जाता है और जो वर बैना का फर्स्ट वर्ड जो होता है वो कैपिटल आता है सुम इसन यानि के टू इन्वाइट फॉर मील और इम होटल जो यहां पर यूज हूँ है वो इन्दी होटल यूज हूँ है वन कहते हैं कब को वारूम कहते हैं क्यों को बाल्दी के आंतवार्द मतलब इमीडियेटली आंसर करना और इशहाबे के प्लान यानि के मैंने प्लान बना लिया है यह सारी कुछ बेसिक चीजें थी जो बतानी ज़रूरी थी तो मुझे पूरे उमीदा के आज का लटर आपको बहुत अच्छा लगा होगा अगर मेरे यह वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा क्योंकि इससे मुझे मोटिवेशन मिलती है थेंक्यू सो मच अलाफेज